नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए, एक, एक कुछ इम्पोर्टेंट वैरायटियाँ होती हैं जो लगभग सभी एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, ठीक है। तो आ, मैं उन वही सब वैरायटी को लेके आया हूँ। तो चलिए देखते हैं कि कौन सी वैरायटी है और किस किस क्रॉप की है, ठीक है। तो सबसे पहला देखिए गाउच वन, ठीक है। ये पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा पूछे पूछे जाने वाल, वाली ये वैरायटी है, ठीक है। कई एग्जामों में आया हुआ है गाउच वन, ये किसकी वैरायटी है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम हमारा ये मानना है कि अगर आपको उसका फुल फॉर्म पता चल जाए तो आप बहुत आसानी से उसको याद कर सकते हो, उसको रट सकते हो, ठीक है, अपने दिमाग में रख सकते हो आप। तो देखिए, गाउच का जो फुल फॉर्म है Gujarat agricultural university castor hybrid, ठीक है। जी का मतलब है गुजरात, ए का मतलब है एग्रीकल्चरल, यू का मतलब है यूनिवर्सिटी, और सी का मतलब है कैस्टर, और एच का मतलब है हाइब्रिड, ठीक है। तो इस तरह से अगर इसका फुल फॉर्म आपको पता चल गया तो बहुत ही आसानी से आपको ये याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये मतलब कई एग्जाम्स में आया हुआ है गाउच वन ये किसकी वैरायटी है, तो ये कैस्टर की है, ठीक है। अब देखिए उपास 120, ठीक है। अब ये हमेशा पूछा जाता है, तो अगर हमें इसका फुल फॉर्म पता चल जाए तो शायद हमें रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये पिजन पी की वैरायटी है या अरहर कह सकते हैं, अरहर की वैरायटी है, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म है उत्तर प्रदेश, यू का मतलब है उत्तर और पी का मतलब है प्रदेश, ए का मतलब है अरहर और यस का मतलब है सिलेक्शन। तो देखिए, अब इसका फुल फॉर्म में ही अरहर आ गया, यानी पिजन पी आ गया, तो आपका मतलब कैंसिल मतलब क्लियर हो गया कि हाँ, मतलब जो उपास 120 जो वैरायटी है वो अरहर की है या पिजन पी की है, ठीक है। तो क्लियर हो गया। अगला है H D two three two nine, बहुत ही इम्पोर्टेंट वैरायटी है। जब ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ था तो उस समय काफ़ी अच्छा रोल अदा की थी अपना। तो ये वीट की वैरायटी है, ठीक है। और इसका एच डी का जो फुल फॉर्म होता है अपने एग्रीकल्चर में, ठीक है, तो वो है हाइब्रिड डेलही। एच डी का फुल फॉर्म है हाइब्रिड डेलही। एच का मतलब है हाइब्रिड, डी का मतलब है डेलही, ठीक है। तो इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है कि आप सीधे मतलब उसके नाम से आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन फिर भी कभी-कभी उसका मतलब फुल फॉर्म ज़रूर पता होना चाहिए, पूछ लेते हैं कभी-कभी किसी इंटरव्यू में या किसी एग्ज़ाम में भी पूछ सकते हैं कि एच डी का फुल फॉर्म क्या है। तो हाइब्रिड डेलही ये वीट की वैरायटी है, ठीक है, H D two three two nine, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है सी एस एच वन, ठीक है, ये किसकी वैरायटी है। अब अगर इसका हमें फुल फॉर्म पता चल जाए, कोऑर्डिनेटेड सोरघम हाइब्रिड, ठीक है, सी का मतलब है कोऑर्डिनेटेड, एस का मतलब है सोरघम, एच का मतलब है हाइब्रिड। तो इस पता चल गया कि सी एस एच वन जो है इस सोरघम की वैरायटी है, ठीक है। तो क्लियर हो गया। एच बी वन का मतलब है हाइब्रिड बाजरा, एच बी का मतलब है, एच का मतलब हाइब्रिड, बी का मतलब है बाजरा, ठीक है। तो क्लियर हो गया कि एच बी वन जो है ये हाई मतलब बा, बाजरा की वैरायटी है, ठीक है। अगला है आई सी पी एच एट, यहाँ होना चाहिए था, ये जो एट इधर चला गया है, ठीक है, तो उसको देख लीजिएगा आप थोड़ा सा, मतलब वो टाइपिंग में प्रॉब्लम्स आ गई है कुछ, ठीक है। तो यहाँ पिजन पी के पास चला गया एट, तो ये है पूरा है आई सी पी एच एट, ठीक है। ये किसकी वैरायटी है, पिजन पी की। अब देखिए आई सी जो लगाया जाता है इक्रीसेट जो हैदराबाद में है, अक्सर क्वेश्चंस भी पूछा जाता है इक्रीसेट के ऊपर कि मतलब अपने इंडिया में कौन सा एक इंटरनेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ठीक है। तो एक ही है इक्रीसेट जो हैदराबाद में है, तो वहीं पे ये तैयार की गई थी पिजन पी की variety I C P H eight, तो इक्रीसेट पिजन पी हाइब्रिड, ठीक है। तो ये क्लियर हो जाएगा अगर आप इसका फुल फॉर्म अच्छे से देख लोगे, ठीक है। अगला है जी टी एच वन, ठीक है, ये किसकी वैरायटी है पूछ लेगा, तो ये है गुजरात टोबैको हाइब्रिड, ठीक है। जी का मतलब है गुजरात, टी का मतलब है टोबैको और एच का मतलब है हाइब्रिड, ठीक है। तो ये टोबैको की वैरायटी है, क्लियर हो गया। एल फोर्टी नाइन, ठीक है, एल फोर्टी नाइन जो है बहुत मतलब काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसको हम लोग सरदार के नाम से भी जानते हैं, आल्सो नोन एज सरदार, ठीक है। गवावा की वैरायटी है। अब इसमें एल का जो मतलब है लखनऊ, ठीक है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जो जितनी भी वैरायटियाँ मैं ये पढ़ा रहा हूँ आप लोग को बता रहा हूँ, ये सारे की सारे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, इसको बहुत ही अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ज़रूर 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 आएगा किसी ना किसी एग्जाम में आपके ज़रूर ये क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। अगला देखिए पूसा उपकार, देखिए उपकार है, अगर पूसा उपकार आ जाए, ठीक है, तो वो होती है ब्रिंजल की वैरायटी, ब्रिंजल, ठीक है। और अगर आ जाए वर्षा उपहार, या कहीं कहीं वर्षा उपकार भी दिया गया है किसी बुक में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो वर्षा उपकार या उपहार अगर आ जाए तो वो है ओकरा की, ठीक है, क्लियर हो गया।
अब देखिए पूसा ज्वाला, ज्वाला, पूसा ज्वाला ये किसकी वैरायटी है? चिली की। कभी-कभी ऐसे मतलब एकदम ऐसे जस्ट इमेजिन कीजिए कि अगर आप चिली खा लिए जो बहुत ज़्यादा तीखी हो, तो एकदम मतलब एकदम ज्वाला जैसे मुंह में एकदम ज्वाला सी एकदम आ जाती है, ठीक है। तो जस्ट ऐसे ही किसी तरह से उसको कोरिलेट करके बस पढ़ लीजिएगा कि मतलब बस आपको याद होना चाहिए। अब देखिए एक पूसा ज्वाला है वो चिली की है, अब एक ज्वालामुखी है, ठीक है, जो पूसा ज्वाला चिली की, अब ज्वालामुखी चिली की, ठीक है। तो दोनों वैरायटियाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अगर पूछे पू, पूसा ज्वाला तो चिली की, ज्वालामुखी तो चिली की, ठीक है। अगली जो वैरायटी है वो पूसा केतकी। अगर पूछे पूसा केतकी किसकी वैरायटी है तो कैलीफ्लावर की, ठीक है। पूसा केतकी कैलीफ्लावर की है। और अगर पूछे पूछे कि पूसा चेतकी, ठीक है, समझिएगा दोनों में डिफरेंस, केतकी और चेतकी। अगर पूछे पूसा केतकी तो कैलीफ्लावर की, अगर पूछे कि पूसा चेतकी तो वो है रेडिश की, ठीक है। दोनों में देख लीजिए बस थोड़ा सा डिफरेंस है, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं होती हैं, ठीक है। अगला है पूसा स्नोबॉल, किसकी वैरायटी है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आ चुका है, तो ये है कैलीफ्लावर की, ठीक है। तो स्नोबॉल मतलब काफ़ी ज़्यादा आया हुआ पूसा स्नोबॉल, तो एक कैलीफ्लावर की वैरायटी है, ठीक है। अगला है पूसा चिकनी। पूसा चिकनी जो है वो स्पंज गार्ड की है, ठीक है। पूसा चिकनी स्पंज गार्ड की वैरायटी है, ठीक है। अगर पूछे ब्लैक ब्यूटी तो ब्लैक ब्यूटी ब्रिंजल की, ठीक है। और पूसा ऋतुराज, अगर पूछे पूसा ऋतुराज तो काउपी की है। और अगर पूछे पंत ऋतुराज, दोनों में देखिएगा दोनों में क्या अंतर है उसको समझिएगा। अगर पूछे आपसे पूसा ऋतुराज तो वो काउपी की है, ठीक है। और अगर पूछे पंत ऋतुराज तो ब्रिंजल की है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, लेकिन ध्यान से पढ़ना है। कितने लोग क्या होता है जब क्वेश्चन जैसे देखते हैं, अब ऋतुराज देखे तो हो सकता है उनको ब्रिंजल याद हो और तुरंत टिक कर दिए, ठीक है। अब उसके आगे नहीं देखे कि पूसा लिखा है या पंत लिखा है। मान लीजिए पूसा ऋतुराज दिया था क्वेश्चन में और वो टिक करके आगे ब्रिंजल, और बोले कि हमारा एकदम क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन थोड़ी सी मतलब गलती क्वेश्चन को गलत कर देती है, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान अगर नहीं देंगे तो। तो पूसा ऋतुराज किसकी है? काउपी। और पंत ऋतुराज किसकी है? ब्रिंजल की, ठीक है।
अब एक है पंत सम्राट, ठीक है, पंत सम्राट अगर होगा तो ब्रिंजल की वैरायटी होगी, ठीक है। अगर होगा केवल सम्राट, ठीक है, तो बोटल गार्ड की होगी। क्लियर हो गया। अगर पूछे पंत सम्राट तो ब्रिंजल की, ठीक है, और अगर पूछेगा केवल सम्राट तो बोटल गार्ड की होगी, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वेराइटियाँ थीं इतनी, आगे फिर लेके आऊँगा, ठीक है। जो मिलते जुलती वैरायटियाँ होंगी, पूसा पंत ऐसे ऐसे इस तरह की रहती हैं, तो मैं इंपॉर्टेंट वैरायटियाँ लेके आऊँगा। और जे जितने के फुल फॉर्म मिलेंगे मतलब उसको भी मैं लेके आऊँगा, जिसकी वजह से फुल फॉर्म, जैसे फुल फॉर्म की वजह से भी आपकी वैरायटियाँ मतलब आसानी हो जाए उसे रटने में, उसे तैयार करने में, ठीक है। तो चलिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.